नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Prakash और आप सभी को अपने YouTube channel में स्वागत है। आज किस वीडियो में हम लोग सीखेंगे इस प्रकार का डिजाइन को बनाने के लिए, तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं। मैं अपना न्यू पेज में आ चुका हूं। सबसे पहले तो टूल बॉक्स में से पॉलीगॉन टूल को सिलेक्ट करेंगे, कंट्रोल के साथ में बनाएंगे शेप। फ्री टूल यहाँ से ले लेंगे, यहाँ पर सेंटर आ जाएगा, लाइन बना लेंगे और यहाँ पर भी एक लाइन बनाते हैं इस तरह से, ठीक है। और यहाँ पर आपको मिलेगा नोड, इस तरह से लाइन बना देंगे। शेप टूल यहाँ से ले लेंगे, सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से कर्व करेंगे, इस वाले हैंडल में पकड़ना है और ऊपर की ओर ड्रैग करेंगे इस तरह से। और इसको मैं सीधा कर देता हूँ इस तरह से। चलिए इसको थोड़ा सा हम इधर करेंगे यहाँ तक, और थोड़ा सा एडजस्ट करते हैं, लगभग इतना सही होगा अपने हिसाब से। चलिए ठीक है, इसका एक डुप्लीकेट बनाते हैं इस तरह से ड्रैग करके यहाँ तक। राइट क्लिक कॉपी हो जाएगा, इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे, कंट्रोल जी कर देंगे। स्मार्ट फिल टूल ले लेंगे और यहाँ पर कलर करेंगे इस तरह से। और इस वाले लाइन को मैं हटा देता हूँ ऐसे डिलीट। अब हमने क्या करना है, इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे और कंट्रोल जी कर देंगे और एक बार क्लिक करेंगे, एंकर पॉइंट को यहाँ पर डालेंगे और कंट्रोल के साथ में घुमाएंगे इस तरह से। राइट क्लिक कॉपी हो जाएगा और कलर को मैं रिमूव कर देता हूँ। इसको पूरा सेलेक्ट करेंगे, इसको भी और इसको भी, कंट्रोल जी कर देंगे। अब यहाँ से वापस सेम टूल को सिलेक्ट करेंगे, स्मार्ट फिल टूल से मैंने कलर अप्लाई कर दिया। सारे पार्ट को मैं हटा देता हूँ यहाँ से डिलीट। अब यहाँ पर आप कोई भी कलर अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले मैं ये दो पार्ट है तो इसको मैं यहाँ से वेल्ड कर देता हूँ और यहाँ पर मैं ग्रीन कलर का डार्क कर देता हूँ, बाकी मैं सेम करूँगा यहाँ पर। चलिए ग्रीन कलर कर दिया, बाद में मैं चेंज कर देता हूँ, यहाँ पर मैं ब्लैक कर देता हूँ। इस तरह से ड्रैग करके एडजस्ट करेंगे इस तरह से। यहाँ पर भी सेम ऐसे ही करेंगे इस तरह से और ब्लैक कर देंगे, एडजस्ट कर देता हूँ इस तरह से। चलिए पूरे को सेलेक्ट करके कंट्रोल जी कर देता हूँ और बार क्लिक करेंगे एंकर पॉइंट आ जाएगा, इसको यहाँ पर डालेंगे। चलिए ठीक है, अब यहाँ से ट्रांसफॉर्म को ओपन करेंगे, एंगल में सिक्सटी डालेंगे और कॉपीज में फाइव यहाँ से अप्लाई करेंगे, इस तरह से बन गया। अब इसको मैं सेलेक्ट करके हटा देता हूँ, कंट्रोल ए करके यहाँ से मैं अनग्रुप करूँगा। अब यहाँ पर आप कलर चेंज कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। चलिए मैं जी प्रेस कर लेता हूँ और यहाँ से मैं येलो कलर कर देता हूँ और यहाँ पर एडजस्ट करेंगे इस तरह से, और बाकी इधर आ गया तो यहाँ पर भी मैं सेम कलर कर देता हूँ और इसको एडजस्ट करेंगे इस तरह से, और यहाँ पर डार्क करेंगे, क्लिक करके रखेंगे, डार्क आ जाएगा इस तरह से। अब हमने क्या करना है, यहाँ पर इसी कलर को मैं कॉपी कर देता हूँ इस तरह से, यहाँ पर भी यहाँ से कॉपी और यहाँ से अप्लाई, और इस पे भी इस वाले पार्ट में यहाँ से कॉपी करके अप्लाई कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ पर मैं रेड कर देता हूँ इस तरह से, थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे इस तरह से, और यहाँ पर भी रेड कर देता हूँ इस तरह से। इस पे मैं थोड़ा सा डार्क करेंगे यहाँ से लगभग। ठीक है, इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ लगभग। ठीक है, अब यहाँ पर भी मैं कॉपी कर देता हूँ यहाँ से। चलिए ठीक है, अब इस वाले पार्ट यहाँ से कॉपी और यहाँ पर थोड़ा सा हम ऊपर करते हैं, छोटा कर लेता हूँ। अब यहाँ पर भी सेम कलर को यहाँ से कॉपी करके यहाँ से अप्लाई कर देंगे। इस तरह से ये बन चुका है। इसको पूरा सेलेक्ट करके मैं कंट्रोल जी कर दिया, आउटलाइन को नन करेंगे और इसको शिफ्ट के साथ में बड़ा कर सकते हैं, पी प्रेस कर देंगे और इसको इस तरह से एडजस्ट कर लेते हैं। इस तरह से ये बनकर रेडी हो गया। तो दोस्तों यही था आज का छोटा सा ट्यूटोरियल और थैंक यू वीडियो देखने के लिए।